हरिओम दोस्तों, मैं योग गुरु डॉक्टर अमित अग्रवाल अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ। आज आप लोगों के लिए फिर एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय, कब्ज। जैसा कि हम जानते हैं, कब्ज एक आम रोग है और सौ रोगों की एक जड़ है। अगर आप कब्ज को ठीक नहीं कर पाते तो आप गैस, एसिडिटी या और बहुत से रोग होने वाले उनको भी आप ठीक नहीं कर सकते। तो पहले आपको पेट की समस्या अर्थात रोग जिस कब्ज है उसको ठीक करना होगा, उसके बाद ही आप उससे संबंधित या उससे होने वाले रोगों को आप नियंत्रित कर सकते हैं। तो आइए आज हम बात करेंगे कि किस एक आसन के द्वारा हम कब्ज पर पूर्णतः नियंत्रण पा सकते हैं। आगे बात करने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिए और चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन जरूर प्रेस करिए, जिससे आप तक लगातार मेरी वीडियोस पहुंचती रहें। हम बात कर रहे थे कि कब्ज को हम किस तरह नियंत्रित कर सकते हैं। तो आगे बात करने से पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात आप लोगों के लिए, वीडियो को पूरा ध्यान से सुनिएगा, स्किप नहीं करिएगा, क्योंकि काफ़ी लोगों के ऐसे मैसेज या कमेंट्स या फ़ोन पर वो प्रश्न करते हैं जो ऑलरेडी वीडियोस में बताया गया होता है, और उसका कारण होता है या तो आप लोग वीडियो को ध्यान से सुनते नहीं हैं या वीडियो को स्किप कर देते हैं। इसीलिए वीडियोस में हर बात का अपनी इम्पोर्टेंस है, क्योंकि किसी की किसी बात की रिक्वायरमेंट है और किसी को किसी बात की रिक्वायरमेंट है। तो आप जब वीडियो को ध्यान से सुनते हैं तो उस वीडियो में आपके बहुत से प्रश्नों का हल भी मिल जाता है, लेकिन अगर आप वीडियो को स्किप कर देते हैं तो आप बहुत से प्रश्नों के उत्तर से छूट जाते हैं। तो आइए हम लोग बात करते हैं कि कब्ज क्यों और क्यों परेशान करता है। कब्ज पर सबसे पहले मैं आपको हम बात करेंगे पोस्चर पर। हम जानते हैं आजकल प्रचलन में कम्बोर्ड है, काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जिनको घुटनों का दर्द नहीं है, फिर भी वो वेस्टर्न स्टाइल शीट को, उस पोस्ट को रेगुलर रूटीन में प्रतिदिन दिनचर्या में इस्तेमाल करते हैं, और काफ़ी लोग इंडियन शीट भी यूज़ करते हैं। तो इन दो की जब हम बात करते हैं, कम्बोर्ड की और इंडियन शीट की, तो हम साथ में फिर इसके नुकसान और फ़ायदे की भी बात कर लेते हैं। आप जानते हैं कि जब आप कम्बोर्ड पर बैठते हैं तो नेचुरली एवं 90% लोगों की स्पाइनल कॉर्ड झुकी रहती है। इस पोस्चर को आप खुद ऑब्जर्व कर सकते हैं कि आप कम्बोर्ड में आगे की तरफ झुक कर बैठते हैं, जिसकी वजह से आपके रीढ़ को नुकसान होता है। और इसके साथ साथ ये तो रही बात स्पाइनल कॉर्ड की। दूसरा, जब आप झुककर बैठते हैं तो उसके कारण और जो आपका पोस्चर बनता है, उस पोस्चर के बनने के कारण आपका पेट साफ नहीं होता।
और आपके जो साफ करने में, रेक्टम को खोलने में एक नर्व का बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट है, जो इंडियन शीट पे ही एक्टिव होती है, कम्बोर्ड पर नहीं होती। उसके कारण आपका पेट साफ नहीं होता और आप कम्बोर्ड पर ज़्यादा देर बैठते हैं। जबकि इंडियन शीट पे ठीक इसके विपरीत होता है, जिसको हम कहते हैं उकरू, घुटने, घुटनों के बल बैठना, जिसके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे। तो जब आप उकरू बैठते हैं तो आपकी स्पाइनल कॉर्ड भी सीधी रहती है, आपके पेट पर, आंतों पर भी प्रॉपर दबाव पड़ता है, आपका रेक्टम का पार्ट जो नर्व, जिसकी वजह से आपका रेक्टम पूरा खुलता है और पेट साफ होता है, कम समय में होता है, वो आपको इंडियन शीट से मिलता है। तो ये दो सबसे बड़े आपको जो नुकसान और फ़ायदे मिलते हैं वो ये मिलते हैं कि जब आप कम्बोर्ड पे बैठते हैं तो आपका पेट तो साफ नहीं होता और आपको समय भी ज़्यादा लगता है। लेकिन जब आप इंडियन शीट पे बैठते हैं आपको समय भी कम लगता है और पेट भी पूरी तरह साफ होता है। तो इसलिए आपके लिए जो इंडियन शीट वाला उकरू वाला पोस्चर है, जिसको malasana कहते हैं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर दूसरी बात, एक बात और यहाँ स्पष्ट कर दूं कि बहुत लोगों को लगता है कि हम रोज़ मोशन जाते हैं। रोज़ जब आप मल त्याग के लिए बैठते हैं तो आपका पेट पूर्णतः साफ नहीं होता, आपके आंतों में कुछ मल लगा रह जाता है और वो धीरे-धीरे आंतों पर एक लेयर बना देता है, जिसकी वजह से आपको गैस, एसिडिटी, बहुत से ऐसे रोग हैं जो आपके पीछे पड़ जाते हैं और बहुत दवा खाने के बाद भी उन रोगों से आप छुटकारा नहीं पा पाते। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जब आपका पूर्णतः पेट साफ नहीं होगा तो आपको ये रोग परेशान करेंगे। और इसके साथ-साथ एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, जब आप मोशन के लिए ज़्यादा देर बैठते हैं उस स्थिति में आपको रेक्टम से संबंधित बवासीर, भगंदर, फिस्टुला, ये बहुत ही भयानक प्रॉब्लम है, दर्दनाक प्रॉब्लम कहूँगा, ये प्रॉब्लम आपके पीछे पड़ जाती हैं, जिनको भी सही करना फिर बहुत ही परेशानी देने वाला होता है। तो इसलिए आपको अपने पेट पर विशेष रूप से ध्यान देना है, जिससे आपका पेट पूर्णतः साफ रहे और आपकी आंतों में पुराना मल चिपका न रहे या उस पे लेयर उसकी ना बने। तब आप देखेंगे आपके शरीर में भी एक हल्कापन रहेगा, आपके शरीर में एक ऊर्जा रहेगी और आपके जो है मन में भी एक तनाव नहीं रहेगा, आप स्ट्रेस फ्री रहेंगे। तो आइए अब हम लोग सीखते हैं कि आपको malasana कैसे करना है। malasana सिर्फ और सिर्फ जिनको घुटने में पेन है वो लोग नहीं करेंगे, बाकी सभी लोग इस अभ्यास को कर सकते हैं। तो आइए देख, आइए हम लोग स्टार्ट करेंगे malasana. Malasana में इसी तरह बैठे बैठे मैं आपको बताता हूँ। इसके दोनों तरीके हैं malasana के। आप खड़े होकर भी इस अभ्यास को कर सकते हैं और बैठकर भी कर सकते हैं। तो मैं आपको बैठकर बताता हूँ। इस तरह आप पैरों के पंजों को रखिए, हल्के से पैरों के पंजे को बाहर की तरफ रखिए, ऐसे नहीं रखेंगे, इस तरह रखेंगे। और इसी तरह पोज में आ जाइए, सीधे बैठते हुए एड़ियाँ लगाइए, पंजे लगाइए और हाथों की कोहनियाँ घुटनों के इस पॉइंट पर लगाएंगे। देखिए इस तरह, और हाथों को नमस्कार मुद्रा में लेंगे, बिल्कुल सीधे बैठेंगे, रीढ़ की हड्डी को बिल्कुल सीधा रखेंगे। और जब आप कोहनियों से घुटनों पर प्रेशर बनाएंगे और हथेलियों से एक दूसरे को दबाएंगे तो आप देखेंगे इसका खिंचाव आपके जांघों की मांसपेशियों और नीचे पेल्विक बोन तक जाएगा, जिसकी वजह से आपका पेट साफ होने में यह आसन सपोर्ट करता है। देखिए शुरुआत में आप एक मिनट और धीरे-धीरे इस अभ्यास की समय आप धीरे-धीरे बढ़ा सकते हैं। इस आसन की मैं आपको कुछ खास बातें बता दूं। इस आसन को जब आप प्रतिदिन करते हैं तो आपके घुटने तो मजबूत होते ही हैं, साथ ही आपकी जांघों की मांसपेशियां, इसके साथ साथ आपके पेल्विक बोन जो कूल्हे की मांसपेशियां हैं वो फ्लेक्सिबल होती हैं। और इस आसन को करने से आपके कमर का जो निचला हिस्सा है, लंबर रीजन है, वो भी आपका मजबूत होता है। और साथ ही आपके जब आंतों पर दबाव पड़ता है तो आपका पेट भी साफ होना शुरू हो जाता है। malasana की खास बात यह है कि पहले दिन से ही आपको इसका असर पेट में नजर आएगा और जैसे जैसे इसका अभ्यास आप प्रतिदिन करेंगे, इसका धीरे-धीरे आपका kabj पर नियंत्रण हो जाएगा। एक बात विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, जितनों, जिनको भी घुटनों की दर्द की स्टार्टिंग हो चुकी है वो इस अभ्यास को नहीं करेंगे। वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो लाइक करिए, शेयर करिए। हरिओम।